हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, कक्षा दस के हिंदी का जो पेपर है इसका यहाँ पे हम आप सभी को हल बताने वाले हैं। आपके प्रत्येक स्कूल में इसी प्रकार का पेपर आ रहा है, तो इस प्रश्न पत्र का यहाँ पे आप हल देख लीजिए और आप पेपर देने जाइएगा। फ्रेंड्स, जिस प्रकार से पेपर है आपका, देखिए प्री बोर्ड है, यानी बोर्ड से पहले एक एग्ज़ाम लिया जाता है जिससे आपको ये पता चल सके कि प्री बोर्ड में किस प्रकार के प्रश्न आते रहते हैं। ठीक है, तो आप इसको ज़रूर देख के बोर्ड का एग्ज़ाम देने जाइएगा। ठीक है, अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपको कुछ निर्देश दिए रहते हैं, तो ये निर्देश के बारे में आप सभी को प्रत्येक पेपर में बताए हैं। अब चलिए सीधे यहाँ पे क्या करते हैं, क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पे देखिए आपका जो पहला नंबर का सवाल क्या है कि निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। ठीक है, यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, जैसे यहाँ पे है कि मैला आंचल राहुल सांकृत्यायन की काव्य कृति है, मुंशी प्रेमचंद्र का गोदान प्रसिद्ध उपन्यास है, गुनाहों का देवता बाबू गुलाब राय की रचना है, सुमित्रानंद पंत सुप्रसिद्ध उपन्यासकारक है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे जो लिखा है मैला आंचल, मैला आंचल जो लिखा गया है आपका फणीश्वर नाथ के द्वारा लिखा गया है। किसके द्वारा? फणीश्वर नाथ के द्वारा। ठीक है, नाथ द्वारा, जिसे अब रेणुका, रेणुका भी कहते हैं, रेणु भी कहते हैं। ठीक है, इनके द्वारा मैला आंचल लिखा गया, जो कि यहाँ पे दिया है राहुल सांकृत्यायन, ये वाला ऑप्शन तो आपका गलत हो जाएगा। मुंशी प्रेमचंद्र द्वारा जो गोदान लिखा गया सबसे प्रसिद्ध उपन्यास था इनका, तो सबसे ये आपका इस प्रश्न का सही जवाब तो बी वाला होगा। लेकिन यहाँ पे देखिए गुनाहों का देवता बाबू गुलाब राय के द्वारा नहीं लिखा गया है। गुनाहों का देवता जो लिखा गया है धर्मवीर भारती के द्वारा लिखा गया था। गुनाहों का देवता किसके द्वारा लिखा गया है? धर्मवीर भारती के द्वारा। ठीक है, यहाँ पे सुमित्रानंद पंत एक प्रसिद्ध उपन्यासकार उपन्यासकारक है, तो ये गलत है। ठीक है, उपन्यासकारक नहीं है, एक कवि है। ठीक है, इसको ध्यान दीजिएगा। इस प्रश्न का सही जवाब जो इसमें सही ऑप्शन है मुंशी प्रेमचंद्र का गोदान प्रसिद्ध है, ये वाला ऑप्शन सही है। अगला दूसरा नंबर का प्रश्न देखिए, हिंदी का प्रथम नाटक माना जाता है, तो हिंदी का प्रथम नाटक किसे माना जाता है? तो नहसू को माना जाता है। तो हिंदी का प्रथम नाटक क्या है आपका? नहसू है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका सही होगा। अगला देखिए तीसरा, सरस्वती पत्रिका के संपादक है, यानी कि यहाँ पे जो सरस्वती पत्रिका है इसके संपादक कौन है? तो ऑप्शन है श्याम सुंदर दास है, रामचंद्र शुक्ल जी हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं या बालकृष्ण भट्ट है। ठीक है, तो यहाँ पे दिया है आपका सरस्वती पत्रिका, तो इसके संपादक कौन है? तो इसके संपादक महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, आकाशदीप और ममता किसकी कृति है? ये सभी को पता है कि आकाशदीप हुआ और ममता हुआ, ये जयशंकर प्रसाद की कृति है। तो इस प्रश्न का सही जवाब अ वाला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, छायावादी युग महाकाव्य है, यानी छवाई छायावादी जो महाकाव्य है, तो इसमें से ऑप्शन पढ़िए, प्रिय प्रवास है, साकेत है, कामायनी है या पद्मावत है।
छायावादी जो महाकाव्य है कौन सा है? तो कामायनी है। तो इसका सही जवाब सवाल ऑप्शन सही होगा आपका। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी रचना सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की है? आपको बताना है कि यहाँ पे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की रचना कौन सी है। ऑप्शन है राग गोविंद है, राम की शक्ति पूजा, रस कलश है, रसिक प्रिय है। तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला द्वारा जो लिखा गया है यह राम की शक्ति पूजा है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, तुलसीदास द्वारा लिखा गया महाकाव्य है। तो ये सभी को पता है कि तुलसीदास द्वारा लिखा गया महाकाव्य कौन सा है। तो ऑप्शन में देखेंगे तो तुलसीदास द्वारा लिखा गया जो महाकाव्य है श्री रामचरितमानस है, तो इसको किसने लिखा है? तो तुलसीदास द्वारा लिखा गया है। तो श्री रामचरितमानस किसने लिखा है? तो तुलसीदास द्वारा लिखा गया, ठीक है। अगला आठवां नंबर का देखिए, कौन सी रचना मैथिली शरण गुप्त की नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको नहीं बताना है, तो मैथिली शरण गुप्त के द्वारा जो लिखा गया है, जैसे यशोधरा हुआ, पंचवटी हुआ, भारत भारती हुआ, ये मैथिली शरण गुप्त के द्वारा लिखा गया है। जबकि रस कलश मैथिली शरण गुप्त के द्वारा नहीं लिखा गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? स वाला, कि मैथिली शरण गुप्त के द्वारा क्या नहीं लिखा गया है? रस कलश मैथिली शरण गुप्त के द्वारा नहीं लिखा गया है। अगला देखिए नौवां नंबर का कि हे खग मृग है मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृगनयनी में कौन सा रस है? आपको रस बताना है ना। हे खग मृग है मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृगनयनी। जब इस वाक्य को पढ़ेंगे तो यहाँ से आपको दुख, शोक का व्यक्त, इस वाक्य से आपको क्या महसूस होगा? शोक ना, शोक को व्यक्त किया कर रहा है ये वाक्य। तो शोक जो होता है इसको कौन सा रस होता है? तो करुण का, करुण का स्थायी भाव क्या होता है? शोक होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। दसवां नंबर देखिए, रोला के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती है? तो चलिए इसके ऑप्शन को देखते हैं। रोला के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती है? ऑप्शन दिया है सोलह होगा, बीस, चौबीस, अट्ठाईस। तो रोला के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती है? तो चौबीस मात्राएं होती है। तो इसका सही जवाब से वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए ग्यारह नंबर, शुभ अशुभ में कौन सा समास है? देखिए इस प्रकार से जब आता है चिन्ह बीच में ना, जैसे लाभ और हानि हो गया, शुभ अशुभ हो गया, माता और पिता हो गया, इसमें जब आपसे पूछता है कि कौन सा समास है तो हमेशा आप इसमें द्वंद्व समास होता है। कौन सा समास होता है? द्वंद्व। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, पत्थर का तत्सम रूप। अब तत्सम मतलब होता है कि शुद्ध रूप बताना है। यहाँ पे पत्थर क्या है आपका? अशुद्ध है, मतलब कि तद्भव है, इसका शुद्ध बताना है। तो पत्थर का तत्सम क्या हो जाएगा? प्रस्तर होता है। इसका सही जवाब क्या होगा? सवाल ऑप्शन सही होगा, प्रस्तर। अगला देखिए, यहाँ बादल का पर्यायवाची होगा, यानी कि बादल का पर्यायवाची यहाँ से पूछा है तो आप सभी को पता है कि बादल का पर्यायवाची वारिद होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? अ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला चौदह नंबर का, स्वागतम का संधि विच्छेद होगा। तो स्वागतम का संधि विच्छेद क्या होता है? सुधन आगतम होता है। इस प्रश्न का सही जवाब अ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, स्वागतम का संधि विच्छेद सुधन आगतम होता है। अगला देखिए पंद्रह नंबर का, प्रत्युपकार में कौन सी संधि है? देखिए इस संधि को पहचानना बहुत ज़्यादा सिंपल होता है। जैसे एक प्रत्येक प्रत्येक होता है, प्रत्येक, ठीक है। देखिए इसमें आधा त आए, देखिए आधा त आ जाए या आधा व आए, ठीक है। तो इस प्रकार से जैसे प्रत्येक हो गया, यहाँ त देखिए आधा आ रहा है, जब आधा आधा त आता है तो यहाँ पे आपका जो संधि होता है हमेशा यण संधि होता है। कौन सा होता है? यण संधि। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आधा त से आप पहचान कीजिएगा, जब आधा त रहेगा तो हमेशा कौन सा संधि होता है? यण संधि होता है, ठीक है। अगला देखिए सोलह नंबर का, फलेसु किस विभक्ति वचन का रूप है? यानी यहाँ पे देखिए फलेसु है, तो फलेसु में यहाँ पे आप जब तक विभक्ति जरूर याद कर लीजिएगा, आपके पेपर में जरूर हंड्रेड परसेंटेज प्रश्न पूछता है। तो फलेसु किस विभक्ति वचन का रूप है? देखिए फलेसु में आपका जो होता है सप्तमी विभक्ति होता है और बहुवचन का रूप है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ब वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। अगला देखिए सत्रह नंबर का, हस धातु लट लकार में बताना। जैसे एक लट होता है, एक लिट होता है, एक लोट होता है, ठीक है। लट मतलब होता है वर्तमान काल, ठीक है, वर्तमान। संस्कृत में आपको इसको याद होना चाहिए कि लट लकार में यानी हस धातु का लट लकार में उत्तम पुरुष बहुवचन रूप बताना है कि इसका बहुवचन रूप आपका क्या होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए दिया है ऑप्शन, हसामा होगा, हसावा होगा, हसामी होगा या असंती होगा। तो हस धातु का लट लकार उत्तम पुरुष और बहुवचन रूप में हसामा होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? अ वाला ऑप्शन सही होगा, हसामा। अगला देखिए उपवन का पर्यायवाची। उपवन मतलब आप सभी को पता पता है कि बाग कहिए, बगीचा कहिए, ये उपवन का क्या होता है? पर्यायवाची होता है। तो यहाँ सही जवाब अ वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। देखिए अगला सवाल देखिए आप कि पट धातु लोट लकार, देखिए यहाँ पे लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन में रूप होगा, यानी एक वचन में रूप क्या होता है? पट धातु का लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन में जो रूप होता है पट होता है, क्या होता है? पट। तो इसका सही जवाब क्या होगा? अ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए बीसवां नंबर का कि मधु शब्द की चतुर्थी विभक्ति बहुवचन का रूप। देखिए कितना विभक्ति से संबंधित आपका प्रश्न पूछा है, ठीक है। इसी प्रकार विभक्ति आप जरूर पढ़ के जाइएगा, एक दो नंबर का हंड्रेड परसेंटेज आपके बोर्ड की एग्जाम में आने वाला है। तो मधु शब्द की चतुर्थी विभक्ति बहु एक वचन रूप होगा, तो यहाँ पे एक वचन रूप बताना है, इसका क्या होगा? तो देखिए इसका सही जवाब का मधुने होगा, इसका सही जवाब क्या होगा? मधुने। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए खंड ख के जितने भी प्रश्न हैं आप सभी को बता दे रहे हैं, इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। देखिए आपसे पहले क्या करता है, गद्यांश से संबंधित प्रश्न पूछेगा, टोटल छः नंबर का है। यहाँ से क्या करेंगे, जितने भी रेखांकित है इसको पढ़ना रहता है पूरा, इस गद्यांश को पूरा पढ़ेंगे और जितने भी रेखांकित भाग होता है इसका आपको आंसर भी देना होता है। देखिए यहाँ पे क्या है कि पहले गद्यांश का संदर्भ लिखना है, तो पहले संदर्भ आपको लिखना रहेगा, जिस पे एक नंबर यहाँ पे है। रेखांकित अंश की व्याख्या करने के लिए दो नंबर, ठीक है। अब देखिए आगे आपका प्रश्न पूछ दिया है सवाल है कि हमें अपने मित्रों से क्या आशय करनी चाहिए। लेखक ने सच्ची मित्रता की तुलना किससे की है, लेखक ने अच्छी मित्रता का क्या कर्तव्य बताया। इस प्रकार से आप यदि आंसर देते हैं इन सब का तो टोटल कितना नंबर, छः नंबर। अथवा में दिया है यहाँ पे ख का अथवा, देखिए यहाँ से लेके आप इस वाक्य को पूरा पढ़ लीजिएगा, मतलब कि पूरा जितने भी आपके गद्य दिए हैं इसको पूरा पढ़ना है। पढ़ने के बाद इसका क्या करना है, गद्यांश लिखना है, लेखक का नाम लिखना है। अब रेखांकित अंश जो यहाँ से रेखांकित ऐसे किया, इसका आपको क्या करना है, व्याख्या करना है अपने शब्दों में। फिर यहाँ पे आपसे दो सवाल पूछे कि विज्ञान की शक्ति के संतुलन उपयोग के लिए हमें किस भावना का जागृत करना चाहिए, ये आज विज्ञान मनुष्य को क्या दे रहा है, टोटल दो नंबर का। तो इस प्रकार से आपसे प्रश्न, चाहे प्री बोर्ड का एग्जाम हो रहा हो चाहे आपका बोर्ड का एग्जाम हो, इसी प्रकार से प्रश्न आने वाले हैं। बाईसवां नंबर देखिए कि पद्यांश पर आधारित प्रश्न पूछता है। जैसे देखिए यहाँ पे एक उधो मोही ब्रज विसरन नाही, यहाँ से लेके यहाँ तक आपको पढ़ना है। पढ़ने के बाद यहाँ से पद्यांश का संदर्भ लिखने के लिए पूछ देता है। फिर रेखांकित अंश जो यहाँ से रेखांकित किया गया इस अंश की व्याख्या केवल करना है। अगला है ब्रज की याद किसे आ रही है, इसके बारे में आपको सिर्फ आंसर लिखना रहता है। अथवा हम देखिए इसी प्रकार से है, यहाँ से लेके पढ़ लीजिएगा, वही आपको क्या करना है, संदर्भ लिखना है, व्याख्या करना है रेखांकित अंश का, और पुष्प की परिभाषा अभिलाषा आपको बताना है, ठीक है। ये प्रश्न थे। चलिए अब अगले प्रश्न को आपको बता देते हैं। देखिए कैसे प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। अगला देखिए तेईस नंबर का, यहाँ पे क्या करेगा, संस्कृत में गद्य दिया है, इसका क्या करना है कि संदर्भ, देखिए इसका भी संदर्भ लिखना रहेगा और हिंदी में अनुवाद, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक क्या करना रहता है कि पहले तो संदर्भ आपको लिखना है, लिखने के बाद इसका हिंदी में आपको क्या करना है, अनुवाद करना रहता है, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न आपको चौबीसवां है, यहाँ से पद्यांश से संबंधित आपको देगा, इस पद्यांश में भी क्या करना रहता है, आपको संदर्भ लिखना है और हिंदी में अनुवाद करना है। टोटल चार नंबर का ये प्रश्न रहेगा। अगला पच्चीस नंबर, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर किसी एक पात्र का चरित्र चित्रण करना था। मतलब कि आप जैसे आपको क्या करना है, जैसे यहाँ पे क्या है चरित्र खंड काव्य है, जैसे मुक्ति दूत, जैसे महात्मा गांधी जी हो गया, प्रथम सर्ग द्वितीय सर्ग, इस प्रकार से होता है। इसके बारे में क्या करना रहेगा, आपको एक चरित्र चित्रण उनके बारे में लिखना है। तो महात्मा गांधी जी का आप याद कर लीजिएगा, महात्मा गांधी जी का चरित्र चित्रण आप लिख सकते हैं, ठीक है। पाँच नंबर का रहेगा ये। अब देखिए आपका अगला है कि निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए किन्हीं दो रचनाओं का नाम लिखना था, यानी कि देखिए भगवत शरण उपाध्याय है, रामचंद्र शुक्ल है, जयशंकर प्रसाद, इसमें से किसी एक का जीवन परिचय लिखना है और उसमें उनके दो रचनाएं लिखना है साथ में, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, इसमें से कवि दिया है, इसमें से आप चार कवि दिया है, इसमें से दो <clears throat> क्या करना है कि एक का जीवन परिचय लिखना है और दो रचनाएं लिखना है, जैसे मैथिली शरण गुप्त, महादेवी वर्मा, सुमित्रानंद पंत, सुभद्रा कुमारी चौहान। तो इसमें से क्या करना है, केवल एक का ही जीवन परिचय आपको लिखना है। अब देखिए अगला प्रश्न जो है कि अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ किया हुआ एक श्लोक लिखना था, जो इस पत्र में ना है, टोटल तीन नंबर का है। अब देखिए यहाँ से आपसे चार प्रश्न संस्कृत से संबंधित पूछा है, इसमें से किन्हीं दो प्रश्न का ही आंसर जो है आपको संस्कृत में देना है, ठीक है। दो प्रश्न का देंगे, टोटल चार नंबर का ये प्रश्न है, चार में से सिर्फ दो का ही देना है। अगला देखिए आपका प्रश्न है कि निम्न विषयों में से किसी एक विषय का निबंध, यानी कि यहाँ पे आपको एक विषय पर निबंध लिखना है। जैसे देखिए छात्र जीवन में अनुशासन का महत्व क्या है, शिक्षित बेरोजगारी की समस्या और उसके निराकरण उपाय, विज्ञान अभिशाप है वरदान है, भ्रष्टाचार का, मतलब यहाँ पे जितने दिए हैं, यहाँ पे पाँच दिया है, दो दो चार पाँच दिया, पाँच में से क्या करना है, एक पर निबंध लिखना था। ये जितने भी प्रश्न हैं इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, इसी से संबंधित आपके बोर्ड के एग्जाम में मैक्सिमम क्वेश्चन देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से प्रत्येक पेपर का आप सभी का प्री बोर्ड हो चाहे एनुअल हो, सभी का आप सभी को पेपर करा रहे हैं, उन पेपरों को आप जरूर देखा कीजिए। आपको मैक्सिमम सवाल जितने भी पेपर करा रहे हैं उन्हीं पेपरों में से मैक्सिमम सवाल देखने के लिए मिलेगा। फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।